प्रेणा कथा असंभव सपना वो समुद्र के किनारे रेट पर बैठी लहरों का नजारा देख रही थी उसके भूरे बाल तेज हवा में बार बार उसके चेहरे पर आ जाते थे वो अपने हाथ से ना जाने कितनी ही बार अपने बालों को अपने चेहरे से हटा चुकी थी वो दुनिया से पूल रूप से अनभिग अपनी ही दुनिया में खोई हुई थी अकेली उसने अपने चारों तरफ देखा किसने वो प्रश्न किया था लिना नहीं जानती थी कि कोई उसको बहुत देल से देख रहा था उसने देखा कि उसके पीछे एक लंबद चाली स्वर्स का पुरुष कर रहा था उसके काले बालों में कहीं-कहीं सफेद लकीरें भी दिख रहे थी पर अन्तों उसकी भूरी आँखों में सुरज किसी गर्मी थी लिना ने उसकी आँखों में एक अनूठे प्रकार का हलके और गाड़े रंगों का मिश्रण पाया वो मंद बंद मुश्कुडा रहा था उसके चेहरे को देखने से ही लिना को वो प्रभावशाली प्रतीत हुआ लिना ने कुछ रुक कर उसको कहा मुझे अकेले बैठकर समद्र की लहरों को देखते रहना बहुत अच्छा लगता है उसकी आँखे अभी भी लिना पर जमी ही होती वो थोड़ा और भी करीब आ गया लिना को उसके शरीर से उठ रही महंगी सेंट की सुगंद भागई लिना पिछले एक दशक से अकेली थी और अब ये पुरुष उसके पास ही खड़ा था उसने पूछा क्या तुम उन लहरों से खेलना पसंद करोगी आपने अभी सुना मैंने कहा कि मुझे अकेले बैठ कर इन लहरों को देखना अच्छा लगता है एक दम अकेले लिना ने थोड़ा जोड़ दे कर कहा हाँ मैं जाता हूँ तुमने अभी कहा था उसके चेहरे पर अभी भी वही मुस्कान थी वो अचानक बोल परा तुम बहुत नाजुक और सुन्दर हो मुझे तुम्हारी आँखे बहुत अच्छी लगती है तुम्हारी आँखे एरनी के बच्चे की जैसे है और जो तुमने आईलाइनर लगाया है उससे तो तुम्हारी आँखे और भी खुब्सूरत हो गई है लिना को अचानब गुसा आ गया तो इसका मतलब आप मुझे ही देख रहे थे उसने फिर से मुस्कुरा कर कहा मैं तो तुमको प्रतिदी नहीं देखता हूँ सिर्फ आज ही तुमने मुझे देखा रहे क्या आप यह नहीं जानते हैं किसी आउरत कर पीछा करना या उसको देखते रहना अपराद है और आप यहां मेरी आखों की तारीफ कर रहे हैं लिना ने जवाब तो दे दिया परंतु वो मन ही मन में खुश थी कि उस पुरुष ने वास्ताव में उसकी आखों की इतनी तारीफ की थी लिना सुचने लगी कि वो तो अकिली थी ही परंतु इस पुरुष ने उसके दिमाग को कैसे पढ़ लिया था लिना को उसने कुछ और कुछ कहने का अवसर नहीं दिया और उसका हाथ पकड़ कर उसको खीचने लगा आओ हम दोनों पानी के अंदर जाते है लिना का तो पूरा शेरीर ही सुन में हो गया उस इस फर्ष को तो वो बहुत पहले ही भूल चुकी थी उसकी उंगलिया कापने लगी पर उसको खीच कर समद्द की तरफ ले जाने लगा लिना ने जोड से का लेकिन मुझे तैरना नहीं आता है मैं डूप जाओंगी आराम से आराम से मैं हूना कहने के साथ ही उसने लिना को बाहों में उठा लिया लिना उसके दिल की धड़कर महसूस करने लगी वो उसको समद्द में ले गया और उसको कई बार पानी में डुबाया वो कुछ भी नहीं कर सकी उसने लिना को कसकर पकड़ रखा था कुछ नमकीन पानी लिना के गले से भी नीचे उतर गया अचानक उसने अपने होट लिना के होटों पर रख दिये लिना की सिस्कियां उबल पड़ी आपने ये क्यों किया तुमको इसकी जरुरत है और मैं ये फिर से करूँगा उसकी वही परचित मुस्कान अब भी उसके चेहरे पर थी है लिना का गाम पूरा गिला हो चुका था और उसके शरीट से चिपक गया था वो लिना का हाथ पकड़कर फिर से उसको किनारे पर लिया आया मैं तुमको प्रते दिन देखता हूँ इस बात जब तुम उन लहरों को देखोगी तो मैं अपरचित मही रहूँगा मैं तुमको आप जानता हूँ उसने अपनी बहां लिना के इर्दगेड लपेट दी और उसको धीमे धीमे किनारे की रेट पर चलाने लगा लिना को भी उसका इस पर्ष अच्छा लगा था अचानत वो बोल पड़ा अच्छा चलो अब हम दोनों के लिए एक गर्मा गर्म कौफी तयार करो और कहीं हमें सर्दी ही न लग जया लिना ने अहरमी से पुछा क्या मेरे साथ मेरे घर पर भी आ रहे है वो मुस्कुरा कर बला हाँ मैं काफी तुम्हारे साथ ही प्यूंगा लिना अजीब पशोपेश में थी वो सुचने लगी कि क्या उसको उस पुरिश्य प्रेम होने लगा था वो समझ नहीं पा रहे थी कि उसको क्या हो रहा था वो बिल्कुल अकेड़ी थी और वो पुरिश्य एंदम अपर्चित था उसने घर के बाहर लुक कर कहा तुम्हारा घर बहुत सुंदर है समुद्र के किनारे ऐसे घर का होना तो एक प्रकार का उपहार ही है लिना ने कहा तुमको मेरे घर का भी पता है उसने मुस्करा कर लिना को अपनी तरफ ठीचा मैं तुम्हरे बारे में सब कुछ जानता हूँ मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे प्रेम करती हो लीना और उस पुरिश की आँखे एक बार फिर से मिली लीना के लिए तो समय जैसे रुख गया उसने एक बार फिर से लीना के होटों को चुम लिया उस चुमन की लीना कितने वर्सों से कमी महसूस करती आई थी लीना ने कहा, यहां यह सम्मत कीजिए, यह सारजनी क्शेत्र है वो उसके साथ लीना के कॉटंज के अंदर आ गया लीना को तो दरोजा खोलते समय भी अपने हाथ कामते हुए महसूस हुमे थे उसने अंदर से दरवाजा बंद कर दिया लिना ने कहा आपने दरवाजा के बंद कर दिया तुम क्या चाहती हो कि जब हम प्रेम करें तो हमको दुनिया देखें नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती मैं इतने वर्सों से अकेली हूँ मैं ये सब नहीं कर सकती लिना अचानक रोने लगी घर के अंदर अंधेरा था उसने कहा मैं जानता हूँ के तुम भी मुझसे प्रेम करना चाहती हो लिना अपने आप से जोट तो मत बोलो थोड़ा इमानदार हो जवा इससे पहले की लिना और कुछ कह सकती उस फुरुष ने उसको अपनी बाहों में भल लिया लिना ने भी खुद को समर्पित कर लिया अचानक लिना ने उसको पीछे धकलते हुए का मैं ये सब नहीं कर सकती तुम चाहती हो ये करना तुम कितने वर्सों से मर्द से दूर रही हो मुझे छो कर देखो रात दोनों एक दूसरे के आगोश में खोय रहे सुबह जब लिना की आखे खुली तो वह वहां नहीं था वो सोचने लगी कि क्या वो उसका सपना था लिना वही सपना नाजाने कितनी ही रातों से देख रही थी और सपने के साकार होने की प्रार्थना करती रहती थी लिना ने उस पुरुष के लिए नाजाने कितनी ही कविताई लिखी थी कई महीनों सो वो अपने उस सपने में देखती थी एक वो पुरुष आएगा और उसको प्यार करेगा उस सुबह उसको यकीन ही नहीं हो रहा था कि पिछली रात को क्या हो था क्या वो सिर्फ एक सपना था क्या वो मर्द उसकी सिर्फ उसकी कलपना था उसने बिस्तर के पास जाकर तक्ये को सुगा उस मर्द की महंगी सेंट की खुश्बू अभी तक आ रही थी मित्रो हो सकता है कि लीना अपने सपने के साथ ही जी रही थी या ये भी हो सकता है कि किसी पुरुष ने उसको पर बहुत दिनों तक निगाह रखी थी और चुपके से उसके घर में कविताई भी पड़ी थी फिर एक दिन उस पुरुष ने अपनी योजना के अनुसार उस पर काम करना शुरू कर दिया था क्या वो सच में आया था क्या वो लीना के अकेले पन का फाइदा उठा कर चला गया था क्या ये सब लीना की कलपना ही थी आप भी अपने विचार निचे लिख बहुत बहुत धन्यवादा